हेलो स्टूडेंट्स, मैं पीयूष राजपूत और आपका अपना चैनल piyush coaching classes। जैसे बच्चों आपको पता ही है हमारे एग्जाम का जो पैटर्न है उसमें चेंजेस हो गए हैं। हमारे एग्जाम जो है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। जो पहला पार्ट है उसमें जो क्वेश्चंस आ रहे हैं बच्चों वो आपके एमसीक्यू होंगे, यानी कि उसमें आपको पैसेज या असर्शन रीजंस क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो बच्चों हम उन्हीं की प्रैक्टिस करेंगे और आज हम एक पैसेज से शुरुआत कर रहे हैं, एक पूरी सीरीज चलाएंगे जिससे आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। तो आज हम पहला पैसेज करने जा रहे हैं, देखते हैं कि क्या कह रहा है हमारा पैसेज। कह रहे हैं part of the monthly hostel charges in a college is fixed and the remaining depends upon the number of days one has taken food in the mess. When a student Anu takes foods for 25 days, she has to pay 4500 rupees as a hostel charge, whereas another student Bindu who takes food for 30 days has to pay 5200 rupees as a hostel charge. ठीक है बच्चों, तो इसमें दो तरह के चार्जेस आपको नजर आ रहे हैं, एक है फिक्स्ड और एक है आपका जो डिपेंड्स कर रहा है डेज पर। तो सबसे पहले बच्चों हम लेट कर लेते हैं कौन सा चार्ज, फिक्स्ड चार्ज। उस फिक्स्ड चार्ज को बच्चों मैं मान लेता हूं कि वो एक्स रुपीज है। क्या है, एक्स रुपीज। ठीक है, और जो आपका डिपेंड्स कर रहा है ऑन डेज उसको कुछ मान लेते हैं, डिपेंड्स ऑन द डेज, उसको हम ले लेते हैं वाई। ठीक है बच्चों, और ध्यान रखना कि आप जो case study क्वेश्चन है उनको बहुत लाइटली ना लें, क्योंकि इन क्वेश्चंस में ये होता है कि आपका या तो आंसर सही है तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, गलत है तो फिर आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे। इसलिए इनकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें जिससे आपके मार्क्स कटे ना। ठीक है बच्चों, तो भाई हमने दोनों तरह के फिक्स चार्जेस और, और क्या ले लिए हैं, जो वेरिएबल चार्जेस हैं वो ले लिए हैं। अब देखो जो है अनु, अब अगर मैं अनु की बात करता हूँ तो अनु ने 25 डेज लिया और फिक्स चार्ज कितना एक्स, तो देखो एक्स तो हो गया फिक्स, भैया ये तो लगना ही है, और एक दिन का कितना चार्ज लग रहा है बाई, तो 25 दिन का कितना चार्ज हो जाएगा 25 बाई, टोटल कितने रुपीज़ हैं 4500। क्लियर है। दूसरी कौन है, बिंदु। ओके, बिंदु कितना खर्च कर रही है, तो बिंदु ने एक्स रुपीज़ और 30 डेज उसने यूज़ किया है और उसके पास है 52। तो दो इक्वेशंस हमारी बच्चों बन गई। और पहला पार्ट है उसे देखें आप, कह रहा है represents algebraically the situation faced by the both Anu and Bindu. तो बच्चों ऑप्शन आपका जो है वो फर्स्ट हो गया, आप मैच कर सकते हैं, x plus twenty five is equal to forty five hundred, x plus thirty five is equal to fifty two hundred. Okay ठीक है, अब आते हैं इसके सेकंड पार्ट पर। क्या कह रहा है, कह रहा है the system of linear equation represents the above situation. ठीक है भाई, जो इक्वेशन हमारी क्या थी, x plus twenty five by x plus twenty five by is equal to forty five hundred, x plus thirty y is equal to fifty two hundred, ये दोनों हैं। अब देखो आपने पढ़ा था कि अगर मैं ए वन पहले इक्वेशन को देखूं तो ए वन की वैल्यू 1 है, वी वन की वैल्यू 25 है और सी वन की वैल्यू बच्चों माइनस के 4500 है। और अगर मैं बात करता हूं ए टू की तो बच्चों 1 है, बी टू थर्टी है और जो सी टू है वो माइनस का फाइव टू डबल ज़ीरो है। ठीक है बच्चों, जो ए वन है वो एक्स का कोफिशिएंट होता है और जो वाई का कोफिशिएंट है उसे हम बी वन बोल रहे हैं और जो कांस्टेंट टर्म है वो सी वन। आपको पता है कि अगर आप रेशियो देखें A one upon A two तो वो आएगा वन, और अगर आप B one upon B two देखें तो वो आ रहा है ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी, यानी कि फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और सिक्स। क्या ये दोनों इक्वल हैं? बिल्कुल नहीं है। जब भी ऐसा केस हो कि A one upon A two equal नहीं है B one upon B two के, तो याद करो क्या होता था, यूनिक सॉल्यूशन। क्या होता था? Unique solution. Clear है इतनी बात? तो यूनिक सॉल्यूशन है तो ऑप्शन हो गया बी। ठीक है भाई, अब इनको सोल्व कर लेते हैं। अब देखो सोल्व में क्या है, अगर आप इसको स-, क्या कर दें, एलिमिनेट मेथड लगा दें तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव जाएंगे कितना बचेगा फाइव बाई, और ये हो गया ज़ीरो और ये आ जाएगा आपका कितना सेवन माइनस के सेवन, तो इससे ये चला गया। तो y की वैल्यू कितनी आएगी, ठीक है भाई, y आ गया। Y क्या था, जो आपका डिपेंड कर रहा था डेज के हिसाब से चार्ज, वो क्या नाम चार्जेस। ठीक है बच्चों, अब आते हैं हम इसके x पर, तो देखो वैल्यू रख देते हैं x plus thirty into one four zero is equal to five two double zero, तो x आ जाएगा five two double zero minus four two double zero, तो ये आपका थाउजेंड आ गया, दोनों आ गए, थाउजेंड आ गया और एक सौ चालीस रुपीज़ आ गए। देखो तो भाई, तो the cost of food per day, तो पर डे का हिसाब आपको एक सौ चालीस है, तो fix charge per month for the hostel is rupees thousand. अब क्या पूछ रहा है, अब पूछ रहा है तो Bindu takes food for twenty days, कितने दिन के लिए, बीस दिन के लिए। चलो बीस दिन का भी निकाल लेते हैं। बीस दिन का जो होगा वो आएगा एक्स प्लस ट्वेंटी वाई, ये होगी आपकी कॉस्ट। ठीक है ना, तो एक्स कितना है बच्चों, एक हज़ार, ठीक है, twenty into one four double zero, तो ये आ जाएगा बच्चों एक हज़ार plus two eight double zero, यानी कि three eight double zero rupees आ गए। तो कोई ऑप्शन है क्या? हाँ जी बिल्कुल है। क्लियर है पूरा पैसेज। तो ये जो पैसेज था बच्चों, एक्चुअल में हमारा linear equations in two variables पर था। हमने पैसेज पढ़ा, उससे इक्वेशन बनाई, हमारे पास कंडीशंस थी कि अगर A one upon A two not equal to B one upon B two है तो वो केस हमारा यूनिक सॉल्यूशन है। तो आपको पैसेज समझ में आ गया होगा। ऐसे हमें बहुत सारे पैसेज करने ताकि हम एग्जाम तक जाते जाते एकदम स्ट्रॉन्ग हो जाए, हमारा कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.